तो अभी रिसेंटली मैंने आपके साथ कुशन कवर आइडिया शेयर किए थे, तो उसके ही जो बचे हुए कपड़े हैं उससे अब हम कुछ फेस्टिव डेकोर DIYs बनाएंगे। Hello everyone, welcome back to my channel Bzzy Bee. तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारे फर्स्ट आइडिया के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है यहाँ पे एक ए फोर साइज़ का पेपर। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी साइज़ ले सकते हैं यहाँ पे। एंड इसको हाफ से फोल्ड करके कुछ इस तरीके से मैं एक झरोका का टेम्पलेट यहाँ पे डिज़ाइन करके उसे कट कर लूँगी। हाफ से फोल्ड करने पे ये हो जाता है कि आपको दोनों साइड इक्वल मिल जाता है। तो इस तरीके से हमारा जो झरोखा का पैटर्न था वो रेडी हो चुका है। अब हम उसको कार्डबोर्ड के ऊपर ट्रेस कर लेंगे एंड उस कार्डबोर्ड को हम क्राफ्ट नाइफ या फिर प्रिसीजन नाइफ की हेल्प से कट कर लेंगे। अगर आपका कार्डबोर्ड थोड़ा थिन है तो आप सीजर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट जो इस टाइप के कार्डबोर्ड्स होते हैं इनको हमें प्रिसीजन नाइफ या क्राफ्ट नाइफ से ही कट करना पड़ता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ये थ्री डिफरेंट टाइप के फैब्रिक्स ले लिया है। इनको जो भी साइज़ मुझे चाहिए था उस साइज़ में मैंने कट कर लिया है। अब हम इनको यहाँ पे रैप करेंगे। तो जो डार्कर कलर का था मेरे पास फैब्रिक उसको मैंने सबसे नीचे वाली बेस पे लगाया है। ग्लू गन की हेल्प से मैं इसको स्टिक कर रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे फैब्रिक ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं। एंड इस तरीके से हम इसको यहाँ पे स्टिक कर लेंगे। हमेशा मैंने ये सुना है कि ग्लू गन से हमारा जो आइटम है वो कितनी बार अच्छे से नहीं चिपकता, वो उखड़ जाता है। वो इसलिए क्योंकि हमारा जो ग्लू गन है वो अच्छे से गर्म नहीं हुआ होता है। जब तक कि वो बहुत अच्छे से गर्म नहीं हो जाता, उसमें से जो ग्लू स्टिक्स हैं वो मेल्ट होके गिरने नहीं लगते, तब तक आप उसको यूज़ मत करिए। ये तो हो गया। अब यहाँ पे हमारा जो बेस था उनको हमने आपस में रेडी कर लिया। अब इनको हम इस तरीके से लेयरिंग करके स्टिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे ये कुछ इस टाइप के मेरे पास मिरर्स थे, तो इससे मैं इसको डेकोरेट कर लूँगी। बस इतना ही किया है मैंने। उफ, ये हेयर फॉल तो मेरा पीछा ही नहीं छोड़ते। मैंने कई बार मेथी दाने हेयर पैक भी लगाया है, लेकिन सच बताऊं ये सब मेरे लिए थोड़ा सा हैसल वाला प्रोसेस हो जाता है। एंड आजकल रोज़मेरी काफ़ी पॉपुलर नेचुरल इंग्रेडिएंट हो गया है for hair fall control and hair growth. तो मैंने सोचा कि चलो मैं भी ट्राई करती हूँ। सो Mamaearth लाए हैं रोज़मेरी शैम्पू एंड कंडीशनर, जिसमें है रोज़मेरी एंड मेथी दाना, जो सिर्फ हेयर फॉल कंट्रोल ही नहीं बल्कि बालों को स्ट्रॉन्ग भी बनाता है। It reduces hair fall up to 93%. कुछ टाइम पहले मैंने आपके साथ Mamaearth का रोज़मेरी हेयर ऑयल भी शेयर किया था, जो कि मैं रेगुलरली लगा रही हूँ for new hair growth. Research बताते हैं कि rosemary hair oil is more effective and safer ingredient than minoxidil, which is widely prescribed and known medicine for new hair growth. And Mamaearth के सारे प्रोडक्ट्स आपको अमेजॉन, नायका, फ्लिपकार्ट, Purplle के साथ साथ Mamaearth के ऑफिशियल website एंड app पे तो अवेलेबल है ही, अब हमारे लोकल स्टोर्स पे भी अवेलेबल है।
एंड अगर आप मेरा कूपन कोड khushboo2023 use करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा 20% ऑफ भी मिलेगा। लेकिन ये ऑफर सिर्फ Mamaearth के ऑफिशियल website and app पे ही अवेलेबल है। तो चलिए देरी किस बात की, क्योंकि Mamaearth का एक और अच्छा गुडनेस इनिशिएटिव है which is plant goodness initiative, जिसमें आप जब भी कुछ परचेज करते हैं तो Mamaearth आपके परचेज को एक प्लांट से लिंक करते हैं एंड उस प्लांट को एक्चुअली में प्लांट करते हैं। इनका टारगेट है बाय 2025 1 मिलियन ट्रीज प्लांट करने का। तो यहाँ पे देखिए बिना किसी पेंट किसी ब्रश के हमने कितना सुंदर सा कलरफुल झरोखा बना लिया है, वो भी बचे हुए कपड़ों के टुकड़ों से। नेक्स्ट diy के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक राउंड मिरर। आप किसी भी शेप एंड साइज का मिरर यूज कर सकते हैं। उसके बाद मैं इस साइज के दो कार्डबोर्ड कट कर लूंगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले लूंगी थोड़े स्क्रैप फैब्रिक जो मेरे पास पिछले diy से बचे हुए थे टुकड़े। एंड अब इनके लिए मैं छोटे-छोटे ट्रायंगल्स कट कर लूँगी एंड उनको मैं रैप कर लूँगी। तो यहाँ पे स्टिक करने के लिए मैंने ग्लू गन का ही यूज़ किया है। कुछ इस तरीके से हम सारे जो ट्रायंगल्स हमने कट किए हैं उन सबको डिफरेंट डिफरेंट कलर के फैब्रिक से हम यहाँ पे इसको रैप कर लेंगे एंड स्टिक कर लेंगे। अब जो हमने दो सर्कल्स कट किए थे उसके अंदर मैं एक और छोटा सर्कल कट कर लूँगी एंड जो हमारा रिंग निकला है इसके ऊपर भी जो हमारे पास फैब्रिक था उसको हम इस तरीके से रैप करते हुए स्टिक कर देंगे। तो जितने भी टुकड़े थे मेरे पास फैब्रिक के उन सबको इस तरीके से मैं रैप करती जाऊंगी, जिससे कि ये काफ़ी मल्टी कलर बनने वाला है। आप चाहे तो सिंगल कलर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर यहाँ पे गोटा पट्टी डिफरेंट कलर के लेसेस का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कम बजट में ही बनाने की कोशिश की है, इसलिए बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं की है। तो कुछ इस तरीके से अब हम इसकी लेयरिंग कर लेंगे। सबसे पहले जो बड़ा वाला कार्डबोर्ड था वो रखा, बीच में जो हमने दूसरे कार्डबोर्ड का जो पोर्शन कट किया था उसको रख दिया, सारे ट्रायंगल्स को इस तरीके से अरेंज कर दिया, मिरर को अरेंज कर दिया। उसके बाद जो हमारा रिंग था, जो हुक था, उसको भी हम यहाँ पे स्टिक कर देंगे। स्टिक करने के लिए आप किसी भी स्ट्रॉन्ग ग्लू का यूज़ कर सकते हैं एंड कुछ इस तरीके से हमारा एक बहुत ही प्यारा फेस्टिव मिरर रेडी है। अगले आइडिया के लिए मैंने यहाँ पे ले लिए हैं ये कुछ बास्केट्स। तो फिलहाल मैं एक ही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसका डायमीटर सबसे पहले हम मेजरमेंट ले लेंगे, क्या इसका डायमीटर है, एंड एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे। उसके बाद उसी डायमीटर के हिसाब का जो रेडियस निकलेगा उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे एक ट्रायंगल कट कर लेंगे। उसके बाद आप कहेंगे बहुत बार तुम उसके बाद उसके बाद बोलती हूँ, क्या करूँ, स्टेप्स ही ऐसे हैं कि मुझे उसके बाद उसके बाद बोलना पड़ता है। तो यहाँ पे ट्रायंगल के साइज़ का हम फैब्रिक कट कर लेंगे एंड सारे फैब्रिक्स को हम ट्रायंगल शेप में कट कर लेंगे। तो मेजरमेंट देखिए कितना इजी था इसका लेना। सबसे पहले हमने एक पेपर ले लिया, उसके बाद उस पेपर को हाफ से फोल्ड करके हमने ट्रायंगल कट कर लिया एंड फैब्रिक को भी हाफ से फोल्ड करके कुछ इस तरीके से हमने इसको यहाँ पे कट कर लिया है। हमारे सारे ट्रायंगल्स रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको यहाँ पे स्टिक कर देंगे। स्टिक करने के लिए मैंने ग्लू गन का ही यूज़ किया क्योंकि ये फटाफट से हो जाता है इसलिए।
तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हम सबको स्टिक कर देंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ी ज़्यादा मेहनत कर दी है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। लाइक दोनों साइड के एजेस को फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑब्वियसली हम ओवरलैप कर रहे हैं, तो एक साइड का एज जो है उसको ही अगर आप फोल्ड करेंगे तो काम हो जाएगा। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से फोल्ड कर देंगे एंड स्टिक कर देंगे। अब जो एजेस हैं उनको कवर करने के लिए मैंने यहाँ पे ये गोटा पट्टी का यूज़ किया है। आप कोई भी डिफरेंट लेसेस का यूज़ कर सकते हैं। एंड एज के लिए मैंने यहाँ पे ये पॉम पॉम लेस का यूज़ किया है। एंड लास्ट में टिप के ऊपर मैं एक छोटा सा पॉम पॉम स्टिक करूँगी एंड बस हमारा जो ये क्यूट सा फेस्टिव छतरी है वो रेडी हो चुका है। मैं हमेशा देखती थी एंड काफ़ी कॉस्टली आते हैं ये कितनी बार, तो मैंने सोचा कि चलो खुद से ही बनाते हैं। एंड देखिए कितना फटाफट से हमारा जो एक क्यूट सा छतरी था वो रेडी हो चुका है। अब चलिए चलते हैं अपने अगले आइडिया की तरफ। तो यहाँ पे अगेन मैंने ये छोटे-छोटे टुकड़े ले लिए हैं। एक्चुअली मैंने जो फैब्रिक लिया था वो मैंने एक-एक मीटर ही लिया था। उसमें सोचिए मैंने कुशन कवर्स बना लिए 5, एक रनर बनाया मैंने अच्छे बड़े साइज़ का। उसके बाद आपने देखा मैंने झरोखा बना लिया, मैंने मिरर बना लिया, मैंने एक क्यूट सी छतरी बना ली। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे ये और DIYs बना रही हूँ। एंड सच बताऊँ अभी भी मेरे पास 50% से ज़्यादा फैब्रिक बचा हुआ है। मैं क्या-क्या बनाऊँ मैं खुद भी नहीं सोच पा रही हूँ कि अब मैं उन फैब्रिक्स का कैसे यूज़ करूँ। आइडियाज़ आ जाएंगे तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलिए बातों बातों में मैंने यहाँ पे स्टेप्स नहीं बताए, ज़्यादा कुछ बड़े स्टेप्स नहीं थे। यहाँ पे एक्चुअली में हम बंटिंग्स बना रहे हैं, तो इसका नाम मैं एक्चुअली में भूल गई हूँ, शायद इसको बकरम ही बोलते हैं। मैंने काफ़ी टाइम पहले अमेज़ोन से लिया था। इसको आप जब प्रेस करते हैं, आयन करते हैं तो ये स्टिक हो जाता है फैब्रिक के साथ। तो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे ये वाला स्टेप फॉलो किया है। आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ पे कोई भी एक फैब्रिक लेकर के ट्रायंगुलर शेप में उसको स्टिच कर सकते हैं एंड उसको फ्लिप कर दीजिएगा तो वो भी बहुत ईजी है। लास्ट में इनको आपस में एक साथ स्टैक करने के लिए मैंने गोटा पट्टी का यूज़ किया है एंड बस हमारा जो लास्ट DIY था वो भी रेडी हो चुका है। आई होप मेरा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। If yes do let me know in a comment section below and don't forget to like, share and subscribe my channel. चलिए मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.